नमस्कार, मैं हूँ सुजीत मिश्रा। उत्तर प्रदेश में लव जिहाद के गुनहगारों के दिन अब पूरे हो गए हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार जिहादियों के खिलाफ एक्शन के लिए पूरी तरह तैयार हो गई है। योगी कैबिनेट में इस कानून पर अंतिम मुहर भी लग गई है। मजहब की आड़ में लव जिहाद का गंदा खेल खेलने वाले अब सावधान हो जाएँ, क्योंकि जल्द ही उनकी सारी करतूतों का हिसाब उत्तर प्रदेश की योगी सरकार लेने वाली है। सीएम आवास पर हुई बैठक में लव जिहाद पर कानून पास कर दिया गया है। लव जिहाद और गैर कानूनी धर्म परिवर्तन रोकने के लिए उत्तर प्रदेश की योगी सरकार अध्यादेश लाई है। राज्यपाल की मंजूरी के बाद यह अध्यादेश कानून में तब्दील हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में लव जिहाद करने वालों की अब खैर नहीं। आज योगी कैबिनेट की बैठक हुई, जिसमें लव जिहाद के खिलाफ कड़े कानून को मंजूरी दे दी गई। ऐसी जानकारी सामने आ रही है कि इसे गैर कानूनी धर्मांतरण निरोधक बिल के नाम से जाना जाएगा। उत्तर प्रदेश के कई शहरों में लव जिहाद के मामले सामने आने के बाद योगी सरकार ने लव जिहाद के खिलाफ कानून लाने का ऐलान किया था। अब इस कानून पर उत्तर प्रदेश की योगी कैबिनेट ने मुहर भी लगा दी है। आइए जानते हैं कि लव जिहाद पर किस तरीके का कानून बन सकता है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध प्रतिषेध अध्यादेश 2020, धोखा या लालच देकर शादी करना अपराध, शादी के बाद जबरन धर्म बदलवाने पर सजा, दोषी को 5 से 10 साल तक की सजा का प्रावधान होगा। वहीं यूपी की तरह ही मध्य प्रदेश सरकार भी लव जिहाद के खिलाफ कड़े कानून लाने की तैयारी कर रही है। मध्य प्रदेश सरकार ने अपने प्रस्तावित बिल में 5 साल की कठोर सजा का प्रावधान किया है और मामले गैर जमानती धाराओं में दर्ज होंगे। वहीं हरियाणा में निकिता तोमर की हत्या के बाद हरियाणा सरकार ने भी लव जिहाद के खिलाफ कानून लाने की बात कही है। फिलहाल आज उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने लव जिहाद पर ऐतिहासिक और सबसे पहला कानून लाकर इतिहास रच दिया है। अब 20 करोड़ हिंदुस्तानियों को लव जिहाद से आज़ादी मिल गई है। हमारी मुहिम है कि 130 करोड़ हिंदुस्तानियों को लव जिहाद से आज़ादी मिले, ऐसा आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने भी कहा था। सोमवार को ही आज उत्तर प्रदेश के कानपुर में 14 में से 11 मामलों में लव जिहाद की पुष्टि हुई थी। एसआईटी की जांच रिपोर्ट में बड़ा खुलासा हुआ था। जानकारी के मुताबिक सिर्फ 3 मामलों में लड़की बालिग थी। कानपुर लव जिहाद मामले में एसआईटी जांच से बड़ा खुलासा हुआ है। 2019-20 के 14 में से 11 केस में लव जिहाद की पुष्टि हुई है। 11 केस में आरोपियों ने हिंदू लड़कियों को धोखा दिया है। 4 लड़कों ने हिंदू लड़कियों को धोखे से निकाह किया। 3 लड़कों ने हिंदू नाम बताकर लड़कियों को धोखा दिया। आरोपियों ने धार्मिक पहचान बदलकर शादियां की। धोखे से शादी के बाद लड़कियों का जबरन धर्म परिवर्तन कराया गया। जांच में पाया गया कि 4 लड़के एक दूसरे के संपर्क में थे। धोखे की शिकार हुई हिंदू लड़कियों में से 8 नाबालिग थी। सिर्फ 3 मामलों में ही लड़कियां ने लड़कों के पक्ष में बयान दिया है।
अब आपको लव जिहाद को लेकर देश में मचे संग्राम के बारे में जानकारी दे देते हैं, क्योंकि इस कानून को लेकर देश भर में सियासी बवाल छिड़ा हुआ है। लव जिहाद पर योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा है कि बेटियों से खिल खिलवाड़ करने वालों का राम नाम सत्य होगा। वह राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का कहना है कि लव जिहाद कोई शब्द नहीं, बीजेपी का एक सांप्रदायिक शिगूफा है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अपने बयान में कहा है कि विवाह के नाम पर साजिश करने वालों पर कड़ा कानून लाएँगे। वहीं ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुसलमीन के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि लव जिहाद पर कानून असली मुद्दों से ध्यान हटाने की साजिश है। हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने अपना बयान दिया। उन्होंने कहा कि लव जिहाद के खिलाफ कड़ा और प्रभावी कानून लाया जाएगा। तृणमूल कांग्रेस की सांसद नुसरत जहां ने कहा है, प्यार निजी मामला है, धर्म को राजनीतिक हथियार नहीं बनाया जाना चाहिए। धर्म पर संविधान क्या कहता है, एक नजर डालते हैं उस पर। अनुच्छेद 25, 26, 27 और 28 हर नागरिक को धार्मिक स्वतंत्रता देता है। अनुच्छेद 25 में सभी को अपना धर्म मानने, उसके प्रचार की आज़ादी दी गई है। धर्म प्रचार के अधिकार में किसी अन्य के धर्मांतरण का अधिकार नहीं है। अनुच्छेद 26 में सभी संप्रदाय को धार्मिक कार्यक्रम करने का अधिकार है। अनुच्छेद 27 किसी भी धर्म विशेष को दान देने के लिए जबरदस्ती नहीं कर सकता है। लव जिहाद या फिर संगठित अपराध, लव जिहाद के खिलाफ योगी सरकार ने आज अध्यादेश को मंजूरी दे दी है। मुख्यमंत्री योगी जो ऐलान किया था उस पर मुहर लग चुकी है। लव जिहाद पर मध्य प्रदेश सरकार की तर्ज पर हरियाणा सरकार भी प्रस्तावित कानून पाइपलाइन में है, यानी उन पर काम जारी है। उत्तर प्रदेश में लव जिहाद पर अध्यादेश को मंजूरी से पहले कानपुर के मामलों में एसआईटी रिपोर्ट सामने आई। जांच का सार ये है कि सब कुछ सोचे समझे तरीके से हो रहा है, यानी पहले धर्म छिपाना, फिर प्रेम जाल में फंसाना और उसके बाद जबरन एक समुदाय विशेष की लड़की का धर्म बदलवाना है।